आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनील, स्वागत करता हूं आप सभी का star iq परिवार में। आज है 20 जून और 20 जून 2020 के हरियाणा के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले दुनिया भर में कोरोना वायरस की लेटेस्ट अपडेट क्या है। सतासी लाख से भी ज्यादा लोग कोरोना संक्रमित हो चुके हैं दुनिया भर में। यही आंकड़ा अमेरिका में सर्वाधिक है। चौथे नंबर पर भारत का स्थान आता है और भारत के अंदर तीन लाख पिचानवे हजार आठ सौ बारह केसेस हो चुके हैं। हरियाणा के अंदर टोटल केसेस सतानवे सौ तिरतालीस हो चुके हैं। कल मैंने आपसे पांच सवाल पूछे थे, उनमें से पहले का आंसर है कि हरियाणा में प्रशासनिक सुधार के लिए कौन सी संस्था बनाई गई है, तो ये बनाई गई है Haryana governance reform authority. A option सही है। हरियाणा कौन सा पुलिस जिला बन गया है, तो हरियाणा के अंदर पुलिस जिला इनमें से है हांसी। ए ऑप्शन सही है। हरियाणा की पुलिस कमिश्नरी कौन सी है, तो पंचकुला भी है, गुरुग्राम भी है, फरीदाबाद भी है। डी ऑप्शन सही रहेगा। साउथ पुलिस रेंज के अंदर कौन से जिले आते हैं, महेंद्रगढ़ भी आता है, रेवाड़ी भी आता है, पलवल और नूंह भी आते हैं, ये सारे ही आते हैं। पुलिस साउथ का जो रेंज है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो उसका हेडक्वार्टर रेवाड़ी के अंदर है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। आइए पहला सवाल शुरू करते हैं आज का कि हरियाणा में मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के तहत शादी के समय पति पत्नी दोनों के दिव्यांग होने पर कितने रुपए का लाभ दिया जाएगा। तो शादी के समय पति और पत्नी दोनों के दिव्यांग होने पर इक्यावन हजार रुपए का लाभ दिया जाएगा। इस ऑप्शन में पचास हजार दिया है तो हमें नियर बाय ऑप्शन को चूज करना है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा। अगर पति और पत्नी दोनों ही दिव्यांग है तो उनको इक्यावन हजार रुपये, अगर इन दोनों में से कोई एक दिव्यांग है तो उनको इकतीस हजार रुपये की राशि जो है वो दी जाएगी। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है। अच्छा, ये घोषणा किसने की है? हरियाणा के अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल ने ये घोषणा की है। इसके लिए कुछ नॉर्म्स दिए हैं, टर्म एंड कंडीशन दी है कि भारत का नागरिक होना जरूरी है, हरियाणा का स्थायी निवासी होना जरूरी है, शादी का एक साल के अंदर ही इस स्कीम का लाभ उठा सकते हैं, शादी का रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है और कम से कम चालीस परसेंट जो है वो हैंडीकैप्ड होने जरूरी है और इससे ज़्यादा हो तो चलेगा ही। ये बनवारी लाल है जिन्होंने इसकी घोषणा की है। ठीक है, इसके अलावा विधवा, तलाकशुदा, निराश्रित महिला व अनाथ और बेसहारा बच्चों के लिए एक लाख से कम को, जिनकी आय एक लाख से कम है उनको इक्यावन हजार रुपये देने की भी घोषणा की है। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है। हरियाणा के किस जिले में एनएचएम द्वारा प्रति कोरोना पॉजिटिव मरीज के बेड के लिए बारह सौ रुपये निर्धारित किए गए हैं? तो अभी हाल ही में पानीपत जिले के अंदर एनएचएम द्वारा प्रति कोरोना पॉजिटिव मरीज के बेड के लिए बारह सौ रुपये घोषित किए गए हैं। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। यह फैसला किया है यहाँ के उपायुक्त धर्मेंद्र सिंह ने। ठीक है, और वहां के साथ में सीएमओ भी, चीफ मेडिकल ऑफिसर, उनके साथ में एक अधिकारी के साथ बैठक हुई, जिसके तहत क्या है कि अस्पतालों के अंदर पर बेड जो है बारह सौ रुपये निर्धारित हुए। इसमें मिलेगा क्या? बेड, चद्दर, खाना और दवाई आदि के लिए जो सुविधा है वो दी जाएगी। एनएचएम का मतलब है नेशनल हेल्थ मिशन, ठीक है। इसका लॉन्चिंग ईयर 2005 है, जिसको हिंदी में हम राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन भी कहते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि हरियाणा सरकार के सर्वे के अनुसार ई लर्निंग में कौन सा जिला पहले स्थान पे है? ई लर्निंग आप सभी को पता है कि कोरोना का कार्यकाल के दौरान सभी लोग घर से पढ़ाई कर रहे हैं, तो अभी हाल ही में सर्वे हुआ जिसके दौरान हरियाणा के अंदर पानीपत जो है वो ई लर्निंग में नंबर वन है, निन्यानवे अंकों के साथ में नंबर वन पे है पानीपत। जिक्र पानीपत का हुआ है तो पानीपत को मैप में देखिएगा, इसकी स्थापना एक नवंबर 1989 को हुई है। पानीपत के उपनामों में बुनकरों का शहर है, हैंडलूम सिटी है, पेट्रोकेमिकल हब है, कास्ट ऑफ कैपिटल के नाम से पुकारा जाता है इसे। अगला क्वेश्चन है कि सुप्रीम कोर्ट ने हुड्डा सरकार की साल 2014 की रेगुलाइजेशन पॉलिसी के तहत किस साल में पक्के किए गए करीब 5000 कर्मचारियों का प्रमोशन न करने का फैसला किया है? तो ये 5000 कर्मचारियों का प्रमोशन न करने का फैसला किया है। ये 2016 के 16 में जो पक्के किए गए करीब 5000 कर्मचारियों का प्रमोशन नहीं होगा। अब डी ऑप्शन सही रहेगा इसका, और बाकी सभी को जो है वो लाभ मिलता रहेगा। 2014 में विधानसभा चुनाव से पहले हुड्डा सरकार की ओर से कच्चे कर्मचारियों को नियमित करने के लिए अलग अलग पॉलिसी बनाई गई थी। 18 जून 2014 को पॉलिसी में तीन साल पूरे करने वाले कच्चे कर्मचारियों को नियमित किया गया था। इसके बाद नई पॉलिसी बनाकर 31 दिसंबर 2018 तक 10 साल पूरे करने वाले कर्मचारियों को नियमित किया गया था। बाद में इस रेगुलाइजेशन पॉलिसी के तहत कर्मचारियों के नियमित करने पर सवाल उठे तो मामला ये हाईकोर्ट पहुंच गया। हाईकोर्ट ने नियुक्तियों में नियमों का पालन न होने की बात कहते हुए कर्मचारियों को हटाने के आदेश दिए थे। फिर यह मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, ठीक है, और अभी तक ये जो है वो यथाशक्ति सा ही बना हुआ है। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई है। हरियाणा में कोरोना टेस्ट अब पैंतालीस सौ रुपये से घटा के कितने रुपए किया जाएगा? तो ये किया जाएगा चौबीस सौ रुपये। ये ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। मार्च में पैंतालीस सौ रुपये टेस्ट का रेट जो है वो तय किया गया था, लेकिन अब इसे सरकार के नए आदेशों के अनुसार चौबीस सौ रुपये जो है वो टेस्ट का रेट रखा गया है। सैंपल डॉक्यूमेंटेशन, रिपोर्टिंग की पिकअप, पैकिंग, परिवहन लागत समेत टोटल चौबीस सौ रुपये ही लिए जाएंगे। हरियाणा में वर्ल्ड रिफ्यूजी डे कब मनाया जाता है? तो हरियाणा के अंदर और बल्कि पूरी दुनिया के अंदर वर्ल्ड रिफ्यूजी डे मनाया जाता है 20 जून को। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। देखिएगा, रिफ्यूजी का मतलब होता है शरणार्थी, विश्व शरणार्थी दिवस। इस दिवस को मनाने की शुरुआत की थी संयुक्त राष्ट्र ने, साल 2000 से इस दिवस को मनाया जा रहा है। हमारे हरियाणा के अंदर बंटवारे के दौरान पाकिस्तान बलूचिस्तान से जब बंटवारा हुआ तो अंबाला के अंदर बहुत सारे परिवार आके बस गए थे और उनके अंदर से जो है श्याम सुंदर निजवान जो है बलूचिस्तान के अंदर रहा करते थे। ये ट्रेन तो जलंधर के लिए पकड़ी थी, जलंधर के लिए, लेकिन इनको जो है किस्मत ने यूं कहिएगा इनकी जुबानी के अकॉर्डिंग अंबाला ये उतरे और अब इनका परिवार अंबाला के अंदर स्थित है। तो जो शरणार्थी है उनके लिए दिवस मनाया जाता है 20 जून को।
हरियाणा में जल जीवन मिशन के तहत कब तक सभी जिलों के अंदर हर घर में नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य तय किया गया है? तो हरियाणा के सभी जिलों के अंदर नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य किया गया है 2022 तक। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ये अभी हाल ही में मैंने आपको कल बताया था कैथल के अंदर जो है कुछ गांवों के अंदर नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य था। कल ही रेवाड़ी के अंदर 405 गांवों के अंदर एक लाख चालीस हजार सात सौ सतानवे घरों तक नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है। ये योजना 15 अगस्त 2019 को तिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर मोदी जी ने शुरू की थी। भारत सरकार की इस योजना के तहत हर घर से नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य 2024 तक का है, लेकिन हरियाणा के अंदर 2022 का लक्ष्य रखा गया है। एवं टेक्नोलॉजी मंत्रालय से अनुदान प्राप्त करने वाला प्रदेश का यानी कि हरियाणा का एकमात्र विश्वविद्यालय कौन सा है जो विद्यार्थी एवं शोधार्थियों के लिए रोजगार का अवसर भी बना है अभी हाल ही में? तो ये यूनिवर्सिटी है जीजेयू। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। जीजेयू के पांच स्टूडेंट जो है वो साठ हजार रुपये पर महीने के वेतन से शोध वैज्ञानिक के रूप में चयनित हुए हैं और दो स्टूडेंट तीस हजार रुपये पर मंथ के वेतन से शोध सहायक के लिए चयनित हुए हैं, यानी कि टोटल सात स्टूडेंट जो हैं वो चयनित हुए हैं किसके लिए? इस रिसर्च पर्पज के लिए। और जीजेयू यूनिवर्सिटी जो है वो बायोटेक्नोलॉजी विभाग जो है यहाँ का वो सबसे ज़्यादा अनुदान प्राप्त करता है, एकमात्र ऐसा है जो अनुदान प्राप्त करता है भारत सरकार के साइंस एंड टेक्नोलॉजी मंत्रालय से। इस विभाग के अंदर जीएटीबी परीक्षा के आधार पे जो है एमएससी बायोटेक्नोलॉजी के अंदर दाखिला दिया जाता है, जिसमें स्टूडेंट्स को पाँच हज़ार रुपये पर मंथ फेलोशिप भी दी जाती है। जीजेयू के वाइस चांसलर का नाम है टंकेश्वर कुमार, ये भी आप याद रख लीजिएगा। सीमा पर तनाव के बीच हरियाणा में कितने एयरबेस को अलर्ट किया गया है? तो चीन सीमा पर तनाव के बीच हरियाणा में दो एयरबेस को अलर्ट किया गया है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। भारत और चीन सीमा का आप सभी को पता है कि विवाद चल रहा है और वहां पे उस विवाद के चलते हुए सिरसा और अंबाला एयरफोर्स स्टेशन को अलर्ट रहने के लिए कहा गया है। और अंबाला एयरफोर्स स्टेशन वो है जहां से पाकिस्तान और के साथ साथ चीन पे भी नजर रखी जा सकती है। वर्तमान में अंबाला एयरबेस पर जो है वो जगुआर लड़ाकू विमान है, लेकिन अगर जरूरत पड़ने पर वहां पे और भी लड़ाकू विमान तैनात किए जा सकते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है या यूं कहिएगा न्यूज़ टाइप से है कि मैंने आपको कल थोड़े दिन पहले भी बताया था कि रोहतक के अंदर भूकंप के झटके देखने को मिले थे, फिर रोहतक के अंदर भूकंप के झटके देखने को मिले हैं, ठीक है। और ये पिछली बार जो है सुबह चार बजे के तकरीबन आया था, इस बार जो है वो सुबह पाँच बज के सैंतीस मिनट पर भूकंप का झटका देखने को मिला है और रिक्टर स्केल दो पॉइंट तीन था, ठीक है। और रोहतक से ये साउथ ईस्ट के अंदर पंद्रह किलोमीटर दूर इसका जो है सेंटर रहा था।
पिछले 22 दिनों में तकरीबन 10 बार हरियाणा के अंदर जो है वो भूकंप के झटके देखने को मिले हैं। और national centre of seismology, seismology के अनुसार इसका केंद्र जो है दक्षिण पूर्व रोहतक से 15 किलोमीटर दूर रहा है। सिस्मोलॉजी का आप यूं याद रख लीजिएगा, सिस्मोग्राफ वो मीटर होता है जिस पे भूकंप को मापा जाता है। आपके लिए पांच सवाल है कि पंचायती राज व्यवस्था में सामान्य वर्ग के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या है? 12वीं, 8वीं, बीए या बीएससी पास या 10वीं पास। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ था? 22 मई उन्नीस सौ तिरानवे, 22 अप्रैल, 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, 22 मई उन्नीस सौ चौरानवे। राज्य के किस जिले में पंचायतों की संख्या सर्वाधिक है? यमुनानगर, अंबाला, करनाल, भिवानी। ग्राम पंचायतों की संख्या हरियाणा के किस जिले में है? सबसे कम है फरीदाबाद, पानीपत, रोहतक, पंचकुला। हरियाणा साहित्य अकादमी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गुड़गांव, रोहतक, अंबाला और पंचकुला। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आशा करता हूँ आपको चीज़ें समझ आई होंगी। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना। धन्यवाद।